यहाँ हमें थायोसाइनेट आयन के लिए तीन संभव अनुनाद संरचनाएँ यानी रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स दिए गए हैं। फॉर्मल आवेशों के आधार पर इन तीनों में से कौन सी संरचना थायोसाइनेट के अनुनाद संकर यानी रेजोनेंस हाइब्रिड में सबसे अधिक योगदान देती है, ये हमें ज्ञात करना है। यहाँ हमें थोड़ी सी अतिरिक्त जानकारी भी दी गई है। यहाँ हमें इन अनुनाद संरचनाओं में उपस्थित तत्व दिए गए हैं और साथ में पॉलिंग स्केल पर उनकी विद्युत ऋणात्मकता यानी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी दी गई है। फॉर्मल आवेशों के आधार पर यह पता लगाने में कि इनमें से कौन सी संरचना थायोसाइनेट के अनुनाद संकर में सबसे अधिक योगदान देती है, ये जानकारी हमारे काम आएगी। तो इस वीडियो को यहीं पॉज करिए और इस प्रश्न का उत्तर खुद से ढूँढने का प्रयास करिए। चलिए अब इसे साथ में मिलकर हल करते हैं। तो जब हम यह पता लगाने का प्रयास कर रहे हैं कि इनमें से कौन सी संरचना अनुनाद संकर में सबसे अधिक योगदान देती है, तो हमें दो बातों पर ध्यान देना होता है। सबसे पहले तो हमें ये देखना होगा कि किस संरचना में परमाणुओं पर व्यक्तिगत रूप से फॉर्मल आवेश ज़ीरो के, शून्य के निकटतम है। तो इसे हम लिख लेते हैं। तो हम यहाँ पूरे आयन की बात नहीं कर रहे हैं, बल्कि हम प्रत्येक परमाणु के फॉर्मल आवेश की बात कर रहे हैं। हमें यह देखना है कि वह शून्य के यानी ज़ीरो के अधिक से अधिक निकट हो, और फिर हमारे काम आएगी वैद्युत ऋणात्मकता यानी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। तो हमें यह भी देखना है कि क्या किसी परमाणु पर व्यक्तिगत रूप से यानी इंडिविजुअली ऋणात्मक फॉर्मल आवेश है और आदर्श स्थिति में वह परमाणु सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक होगा। तो इसे भी लिख लेते हैं। इस बात को ध्यान में रखें कि हम आयन के आवेश की बात नहीं कर रहे हैं, बल्कि प्रत्येक परमाणु के फॉर्मल आवेश की बात कर रहे हैं। तो यह पता लगाने के लिए कि कौन सी अनुनाद संरचना अनुनाद संकर यानी रेजोनेंस हाइब्रिड में सबसे अधिक योगदान देती है, हमें इन दो बातों की जांच करनी है। और ये कैसे करते हैं? सबसे पहले हम यह देखते हैं कि प्रत्येक तत्व के लिए यदि हमारे पास एक मुक्त और उदासीन परमाणु होता यानी फ्री और न्यूट्रल एटम होता, तो उसमें कितने संयोजी इलेक्ट्रॉन होते, कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते। तो यहाँ पर एक कॉलम और बना लेते हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स के लिए। आपको अगर ये पहले से पता नहीं है तो आप इसके लिए आवर्त सारणी की मदद ले सकते हैं। अब हमें पता है कि कार्बन में चार संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं, कुल छः होते हैं लेकिन बाह्यतम कोश में चार होते हैं। नाइट्रोजन में पाँच संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं, उदासीन नाइट्रोजन में कुल सात इलेक्ट्रॉन होते हैं लेकिन बाह्यतम कोश में केवल पाँच इलेक्ट्रॉन होते हैं, और सल्फर में होते हैं छः संयोजी इलेक्ट्रॉन्स। तो अब हम इन अनुनाद संरचनाओं में प्रत्येक परमाणु के फॉर्मल आवेश की गणना कैसे करेंगे? तो यहाँ हम सल्फर से शुरू करते हैं।
तो एक मुक्त उदासीन सल्फर में कितने संयोजी इलेक्ट्रॉन होने चाहिए? हमने यहाँ पर देखा था छः। और इस अनुनाद संरचना में सल्फर के पास कितने इलेक्ट्रॉन हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो सल्फर के पास होने चाहिए छः इलेक्ट्रॉन, लेकिन यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन कम है, यानी पाँच इलेक्ट्रॉन है। इसलिए सल्फर पर सिक्स माइनस फाइव यानी कि प्लस वन, इसलिए सल्फर पर प्लस वन फॉर्मल आवेश होना चाहिए। अब ऐसे ही हम कार्बन के लिए फॉर्मल आवेश की गणना करते हैं। तो उदासीन कार्बन में चार संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं और यहाँ हमारे पास कितने हैं? यहाँ हमारे पास है एक, दो, तीन और ये चार। तो यहाँ भी हमारे पास चार ही इलेक्ट्रॉन्स हैं, यानी चार माइनस चार इज इक्वल टू ज़ीरो, यानी यहाँ हमारे कार्बन पर कोई फॉर्मल आवेश नहीं है। इसके बाद चलते हैं अपने नाइट्रोजन की ओर। तो एक उदासीन नाइट्रोजन में पाँच संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं, जबकि यहाँ हमारे पास है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। यहाँ हमारे पास सात इलेक्ट्रॉन हैं, यानी नाइट्रोजन से दो इलेक्ट्रॉन अधिक जुड़े हुए हैं। इसका अर्थ है कि हमारे नाइट्रोजन पर माइनस टू फॉर्मल आवेश है। अब हम अपने अगले रेजोनेंस स्ट्रक्चर पर चलते हैं और इसी प्रक्रिया को फिर से दोहराते हैं। तो यहाँ सल्फर में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः इलेक्ट्रॉन हैं जो उदासीन सल्फर परमाणु में संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या के बराबर है। इसका अर्थ है कि यहाँ सल्फर पर सिक्स माइनस सिक्स ज़ीरो होता है, इसलिए सल्फर पर कोई फॉर्मल आवेश नहीं है। कार्बन में यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, चार इलेक्ट्रॉन हैं और कार्बन के उदासीन परमाणु में भी चार संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो यहाँ कार्बन पर भी फॉर्मल आवेश ज़ीरो होता है। अब चलते हैं नाइट्रोजन की ओर। तो नाइट्रोजन में यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः इलेक्ट्रॉन हैं, जबकि एक उदासीन नाइट्रोजन में होते हैं पाँच संयोजी इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन हमारे पास अधिक है, तो नाइट्रोजन पर पाँच माइनस छः यानी माइनस वन फॉर्मल आवेश है। चलिए अब अपनी अंतिम संरचना पर चलते हैं। तो यहाँ सल्फर में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात इलेक्ट्रॉन हैं, तो सल्फर पर सिक्स माइनस सेवन यानी माइनस वन फॉर्मल आवेश है। यहाँ एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है। कार्बन में यहाँ फिर से एक, दो, तीन, चार। तो कार्बन में यहाँ फिर से चार इलेक्ट्रॉन है। इसका अर्थ है कि कार्बन पर यहाँ भी कोई फॉर्मल आवेश नहीं है। तो अब फिर से हम नाइट्रोजन पर चलते हैं और यहाँ नाइट्रोजन में हमारे पास एक, दो, तीन, चार, पाँच इलेक्ट्रॉन है और उदासीन नाइट्रोजन के संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या भी पाँच होती है। तो इस अनुनाद संरचना में नाइट्रोजन पर भी कोई फॉर्मल आवेश नहीं है। तो अब हमने अपनी सभी संरचनाओं में परमाणुओं पर फॉर्मल आवेश की गणना कर ली है। चलिए अब अपने इन कथनों को देखते हैं जिन्हें हम आदर्श मान रहे हैं। तो पहले कथन के अनुसार हमें यह देखना है कि किस संरचना में परमाणुओं पर फॉर्मल आवेश ज़ीरो के अधिक से अधिक निकट है। तो इस पहली संरचना में हमारे पास दो परमाणु ऐसे हैं जिन पर फॉर्मल आवेश ज़ीरो नहीं है, सल्फर और नाइट्रोजन। अभी जो बाकी की दो संरचनाएँ हैं इनमें सिर्फ एक परमाणु पर फॉर्मल आवेश है, इसमें नाइट्रोजन पर और इसमें सल्फर पर, जबकि इन संरचनाओं में बाकी दो परमाणुओं पर कोई फॉर्मल आवेश नहीं है। तो इस पहले कथन के आधार पर हम इन दो संरचनाओं को चुन सकते हैं, यानी कि यह दो अनुनाद संरचनाएँ इस पहली संरचना की तुलना में अनुनाद संकर में, रेजोनेंस हाइब्रिड में अधिक योगदान दे रही हैं। तो यह हमारी पहली संरचना हमारा सही उत्तर नहीं हो सकती। अब इन दोनों में से किसी एक को चुनने के लिए हम अपने अगले सिद्धांत को देखते हैं जो कहता है कि हमें परमाणुओं पर ऋणात्मक फॉर्मल आवेश को देखना है और यह देखना है कि उनमें अधिक विद्युत ऋणात्मक कौन है। तो इस दूसरी संरचना में नाइट्रोजन पर ऋणात्मक आवेश है, जबकि तीसरी संरचना में ऋणात्मक आवेश सल्फर पर है। और इस सारणी से हम देख सकते हैं कि नाइट्रोजन सल्फर की तुलना में अधिक वैद्युत ऋणात्मक है। तो हमारी दूसरी अनुनाद संरचना में ऋणात्मक फॉर्मल आवेश उस परमाणु पर है जो अधिक वैद्युत ऋणात्मक है। इसलिए इन दोनों कारणों को संतुष्ट करने की वजह से हमारी यह संरचना हमारा सही उत्तर है। हमारी यह अनुनाद संरचना थायोसाइनेट के अनुनाद संकर में सर्वाधिक योगदान देती है।